सुमन निटिंग क्रिएशन में आप सबका स्वागत है। तो चलो आज देखते हैं, मैं एक तीन साल के बच्चे के लिए टॉप डाउन बना रही हूँ। ये गले से शुरू है और इसमें भी मैंने डबल बॉर्डर बना रही हूँ। तो मैंने पहले भी एक स्वेटर डाला है तो उसमें मैंने डबल बॉर्डर डाला है। तो ये मैंने सिखा रखा है वैसे तरीका, अभी दिखाती हूँ पहले। तो इस तरीके का मैंने पहले ये स्वेटर बना रखा है। ये दो, देखो इस तरीके का, ये दो स्वेटर बनाए थे मैंने, डबल बॉर्डर बनाया था इसका, ये गले से, और फिर बाजू में भी ये डबल बॉर्डर आएगा इस तरीके का। तो सेम इसी तरीके का मैं बना रही हूँ, बस फ़र्क इसमें इतना है कि इसमें मैंने एक सीधा एक उल्टा बनाया था बॉर्डर में, और इसमें मैं उल्टा उल्टा बना रही हूँ। तो मैं ये सात सिलाई का बना रही हूँ, तो इसमें मैं सात सिलाई का बना रही हूँ। सात सिलाई पहले मैंने बनाई थी, सीधी साइड से सीधा बनाया था, उल्टी साइड से उल्टा बनाया था, लेकिन फिर मैंने उल्टी साइड से जोड़ा है। इस तरीके का मैंने एक और बॉर्डर बना के रखा है हाथ के लिए, जब मैं बाजू बना के ले जाऊंगी नीचे को। तो जैसे ये मेरा उल्टा चल रहा है तो मैंने इस तरीके से रख के दूसरे बॉर्डर के ऊपर, ग्रीन वाले बॉर्डर के ऊपर इस तरीके से रख के फिर इनको घटा दिया था। जब फंदे बराबर होने चाहिए, बाजू में हो चाहे गले की बॉर्डर किसी का भी हो, तो दोनों पट्टियों में बराबर फंदे होने चाहिए, तब जाके ये बराबर बैठता है। तो ये बाद में इसको हम सिल भी सकते हैं और ऐसे भी रख सकते हैं। तो ये ऐसे जब थोड़ा सा ये अपने आप फोल्ड हो जाता है वैसे तो, तो ये डबल बॉर्डर का बन रहा है। तो आगे मैं दिखाती हूँ। तो इसमें मैंने डाले हैं अट्ठासी फंदे, तो एटी एट फंदे डाले हैं मैंने, जिसमें से मैंने सत्रह फंदे इधर ले लिए थे। बाजू सबसे पहले मैंने बाजू निकाला क्योंकि ये चार हिस्से में बन रहा है, तो पहले मैंने बाजू के लिए थे और यहाँ पे मैंने चार फंदों का मोड़ डाला था, सत्रह फंदे लिए थे, चार फंदों का मोड़ डाला। फिर मैंने यहाँ पे बीस फंदे लिए थे, फिर चार फंदों का मोड़ डाला। ये मोड़ डाला हुआ है मेरा बीच में, और मोड़ के अगल बगल में ही मैं फंदा बढ़ा रही हूँ। तो ये चार फंदों का जो मोड़ है तो इसी में मेरा हर सिलाई में फंदा बढ़ रहा है। फिर मैंने वही सत्रह फंदे इधर लिए, फिर मेरे बीस फंदे इधर आए हैं और चार फंदे इस साइड को अलग हैं, ये ये मोड़ के हैं इस साइड को, और चार फंदे यहाँ पे हैं मोड़ के, जहाँ से मेरी फंदे बढ़ रहे हैं मेरा। अब यहाँ पे मैंने ये तीन फंदों का डिजाइन डाला है। तो अभी मैंने पहले ग्रीन से बना लिए हैं दो डब्बी। अब मेरे पास ये चार कलर हैं, इस तरीके की चार कलर हैं, एक ब्लैक। तो मैं सबसे पहले अब ब्लैक लगाऊंगी इसके साथ में, और उसके बाद मैं येलो लगाऊंगी और फिर मैं ब्लू कलर का लगाऊंगी। तो मैं यहीं से डिजाइन डालना बता देती हूँ आपको कि मैंने किस तरीके से यहाँ मैंने धागा बांध लिया, ये इसको बाद में टाइट कर लूँगी। तो यहाँ पे मेरे जो है ये मोड़ के फंदे हैं, तो अभी मेरे मोड़ नहीं डालना, मैंने पिछली सिलाई में मोड़ डाला था, तो अभी मैं इसको सीधा बना के ले जा रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं जाली से मोड़ फंदा बढ़ा रही हूँ, ये जाली से मैंने फंदा बढ़ा दिया। फिर जो फंदे मेरे बड़े हुए हैं इनको मैं प्लेन बनाऊंगी, इनमें मैं मोड़ नहीं डाल रही हूँ, मैं उतना ही मोड़ डाल रही हूँ जो मेरे नीचे से यहाँ से पड़ गया मोड़।
ये डिजाइन नहीं डाल रही हूँ, सॉरी, मोड़ तो मेरा डलेगा ही, मोड़ तो यहाँ किनारे में आ ही रहा है, पर ये वाला डिजाइन अब मैं एक फंदा उल्टा बना लूँगी। एक फंदा मैंने उल्टा बना लिया। अब यहाँ पे मुझे डिजाइन डालना था, ये तीन फंदों का डिजाइन है, तो मैंने तीसरा फंदा उठा के गिरा दिया और इसमें एक बनाया, फिर इसमें इसके बीच में मैं जाली डाल दूँगी। जो मेरा घट गया वो मेरा फंदा बढ़ गया। फिर मैं एक फंदा उल्टा बनाऊँगी और पीछे से ये फंदा मेरा सीधा आएगा। फिर ये तीन फंदे हैं मेरे पास, इस तरीके से देखो ये फंदा उठा के मैंने गिरा दिया तो ये मेरा घट गया। अब एक फंदा बनाया, धागे को आगे ले आई, मैंने जाली बना ली, फिर एक फंदा मैं उल्टा बनाऊंगी। तो ये इस तरीके की डिजाइन पड़ेगी है इसमें। अब यहाँ पे मेरा मोड़ वाला है, <clears throat> उससे पहले मुझे फंदा बढ़ाना है। तो जो मेरे मोड़ के पास से जो फंदे बढ़ गए मेरे यहाँ ग्रीन वाले धागे के, अब मुझे क्या करना है, देखो यहाँ पे मैं फंदा बढ़ाने का तरीका बताऊंगी। ये मैंने बना लिया, जो फंदे जो मेरे बढ़े हुए थे मैंने धागे को आगे कर लिया और ये चार फंदे मैंने सीधे बना लिए जो मेरे मोड़ के फंदे हैं। ये चार फंदे मैंने सीधा बना लिया। यहाँ पे भी मैं जाली डालूंगी। फिर मैं उल्टी सिलाई में बताऊंगी कि मैं जाली मेरी नहीं दिख रही है तो किस तरीके का बना रही हूँ। तो अभी फिर मेरे जो फंदे बड़े हैं मोड़ के पास, तो इनको मैं ये बना लिया। अब फिर मैं वही डिज़ाइन बनाऊंगी, अपना अपना डिज़ाइन बनाती जाऊंगी। अभी तीन फंदे हैं, तो जो तीन मैंने शुरू में सीधा रखे थे, तीन में से देखो एक मैंने बना लिया, फिर जाली डाल दी, फिर मैंने एक और बना लिया। तो मेरे तीन फंदे थे, तीन के तीन फंदे हो गए, एक जो मैंने घटाया था। बीच में मैं एक फंदा उल्टा बनाऊंगी। तो ऐसे ही ये स्वेटर पूरा ऐसे ही अप्लाई करूँगी, दो दो डिब्बी करके। दो डिब्बी मैंने पहले ग्रीन की बना ली, अब मैं दो डिब्बी ब्लैक की बनाऊंगी। फंदा मेरा तब तक बढ़ता रहेगा जब तक मेरे पूरे फंदे ना हो जाएं, बाजू के और आगे पीछे पल्लों के, तो तब तक मैं फंदा बढ़ाती हूँ। ऐसे फंदा घट भी रहा है और बढ़ भी रहा है। तो इसमें ज़्यादा भारी डिज़ाइन नहीं है, बहुत हल्का है, इसे बिगनर भी बना सकते हैं आराम से। एक बारी मैं देखो आराम से बता रही हूँ कि किस तरीके से मैं डिज़ाइन बना रही हूँ और बहुत प्यारा लगता है ये डिज़ाइन। और बच्चों के स्वेटर में तो कुछ ज़्यादा ही खूबसूरत लगता है इस तरीके का हल्का फुल्का डिज़ाइन। और किसी में भी डाल सकते हो, वैसे लेडीज़ स्वेटर बना रहे हो या टॉप बना रहे हो या कुर्ती बना रहे हो या जेंट्स हाफ स्वेटर बना रहे हो, तो सब में बहुत प्यारा लगता है ये डिज़ाइन। अब मेरे यहाँ पे मोड़ आ गया, फिर तो मोड़ से पहले जो मेरे फंदे बढ़े हुए हैं तो उनको मैं सीधा बनाऊंगी, उनमें मैं कोई डिज़ाइन नहीं डालूंगी, उनको मैं प्लेन बना रही हूँ, एकदम से प्लेन बना रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे फंदा बढ़ाना है, फिर ये मेरा मोड़ के चार फंदे हैं। अब की बार मैं इसको प्लेन बना के ले जा रही हूँ। मैं चार सिलाई के बाद चौथी सिलाई में मैं यहाँ पे मैंने जाली डालनी है। चौथी सिलाई में मैं फंदा मोड़ डाल रही हूँ। और इसका भी मेरा चौथी सिलाई में जो मेरे ये आ रहा है, ये जो फंदा घटा रही हूँ मैं तो हर ये भी चौथी सिलाई में ही होता है। तो मोड़ भी मैं चौथी सिलाई में ही बना रही हूँ। तो अब की बार मेरा ये मोड़ आ रहा है, अगली अगली अब की बार मेरा ये डिजाइन बन रहा है, अगली बार मेरा मोड़ आ जाएगा इस तरीके के। तो इसको मैं पहले पूरी सिलाई को बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आगे। अब यहाँ पे भी मेरा मोड़ है, यहाँ पे सिर्फ मेरा एक फंदा बढ़ेगा क्योंकि ये किनारे में है, एक फंदा इस वाले हिस्से के लिए यहाँ बढ़ रहा है और एक फंदा इसका यहाँ मोड़ के पास बढ़ रहा है। तो यहाँ से दो फंदे इधर बढ़ रहे हैं, बाकी बीच में इनके दो दो फंदे बढ़ रहे हैं। यहाँ किनारे में जो पहले सबसे पहले बाजू बनाए इसका भी एक किनारे में बढ़ेगा। तो देखो ऐसे, अब ये जो मैंने सीधा बना रखे थे ये फंदे बना लिया। अब ये मेरे चार फंदों का फिर मोड़ मोड़ का फंदा है, तो ये चार मैं सीधा बना लूँगी पहले। चार सीधे हैं और एक मेरा एक्स्ट्रा है किनारे में जो मेरा जहाँ से मुझे फंदे उठाने हैं, फिर पट्टी के लिए फंदे उठाऊंगी। अब मेरी उल्टी सिलाई चल रही है। अब उल्टी सिलाई में मैंने करना क्या है, देखो जो मैं जाली डाल रही हूँ इस फंदे को मैंने देखो इस तरीके से घुमाना है, ऐसे ऐसे और इस तरीके से घुमा के सिलाई में लेके और इसको ऐसे बनाना है, तो ये जाली नहीं दिखती है फिर। बाकी मुझे ये तो जो मेरे बढ़ रहे हैं फंदे ये मेरे सीधा ही जाएंगे और जो मेरा आगे से एक उल्टा जा रहा है वो पीछे से हर बार सीधा जाएगा, तो उसकी गेटअप ज़रा थोड़ी सी अच्छी आती है फिर। तो ये मेरे यहाँ पे फिर मेरा देखो यहाँ पे फंदा पड़ा है, तो ये ये मेरी जाली पड़ी है, तो इसको मैंने सीधा बनाना है क्योंकि इसमें तो मुझे जाली दिखानी है, ये जो डिजाइन पड़ा है इसमें मुझे जाली दिखानी है, तो इसका फंदा नहीं घुमाऊंगी मैं। बाकी मैं सिर्फ जहाँ पे मेरे फंदे बढ़ रहे हैं उनको घुमाऊंगी मैं उल्टा, कि ताकि मेरी जाली ना दिखे। अब ये तो मेरा ऐसे ही बन के जाएंगे, जो डिजाइन का बन रहा है तभी डिजाइन में दिखता है, तभी डिजाइन की गेटअप आती है कि अगर हम जाली दिखाते हैं। अब यहाँ पे फिर मैंने मोड़ डाला है, मोड़ के पास जो फंदा मेरा बढ़ा है जाली से, तो उसको फिर मैंने देखो क्या करना है, ये फंदे को ऐसे इस साइड से सिलाई में ऐसे डालना है और इस सिलाई को हमने इस तरीके से घुमाना है, इसको हमने मोड़ दिया, फिर हमने इसको बना दिया। फिर चार फंदे मेरे जो जाली उसके हैं मोड़ के फंदे हैं, चार तो ये बन गए। फिर एक जाली मेरी इधर पड़ी है, तो इसको भी मैंने देखो इस तरीके से सीधा सिलाई को ऐसे डालना है और इस वाली सिलाई को फिर ऐसे घुमा के लाना है, फिर इसमें जाली नहीं दिखती है, तो ये उल्ट फंदा घूम जाता है, फिर जाली नहीं दिखती है। अब जिनमें मैं जाली बना रही हूँ डिजाइन में तो उनमें मुझे जाली दिखानी है, देखो तभी इसका गेटअप आएगा। तो इसलिए मुझे इसके अंदर का फंदा नहीं मोड़ना है जो मैं ये डिजाइन में डाल रही हूँ। अब बीच में देखो मैं फंदे जो बढ़ रहे हैं मेरे तो इस तरीके से आ जाएंगे ये, तो ये डिजाइन भी थोड़ा अच्छा भी लगेगा, बच्चे पे सुंदर भी दिखेगा। तो मैं पहले इसको इसी तरीके से बना लेती हूँ। और हर बार जाली का फंदा मुझे जहाँ पे मैं मोड़ के पास जाली डाल रही हूँ और वहाँ पे फंदा बढ़ा रही हूँ, तो हर बार मुझे वैसे ही घुमा के लाना है और वो हर सिलाई पे बढ़ेगा फंदा। और ये चौथी सिलाई में ये जाली जो पड़ती है डिजाइन की, तो ये चौथी सिलाई पे पड़ती है और इसको हमने बना के ले जाना है। और जो हमारा उल्टा फंदा है आगे से, वो हमारा पीछे से सीधा फंदा जाएगा, तो कुछ वो ऐसे दिखेगा, देखो इस तरीके से दिख रहा है। तो मैं पहले ये सिलाई बना लेती हूँ, फिर मेरा मोड़ की बारी आ गई।
अब यहाँ पे आगे दिखाती हूँ।
अब मैं यहाँ पे मोड़ डालूंगी, एक मैंने किनारे का उतार लिया। अब मैं पहले दो फंदे आगे से बना लूँगी, ये चार फंदे हैं जो मेरे मोड़ के, तो सबसे पहले मैं इनको शिफ्ट कर लूँगी। दो फंदे मैंने आगे कर लिया, फिर इन दो का ये दो फंदे मैंने सीधे बना लिया, फिर ये दो फंदे और सीधे बना लिए, तो ये मेरे चार फंदे हो गए। अब फिर यहाँ पे मैंने जाली डाल के फंदा बढ़ाना है। तो देखो जाली नहीं दिख रही है, जो मैंने फंदा घुमाने का तरीका बताया तो जाली नहीं दिख रही है इसमें। तो ये मैंने फंदा बढ़ा लिया जाली डाल के, और आगे अब डिजाइन के फंदे मैंने सीधे बनाने हैं। तो यहाँ पे मेरा एक फंदा बढ़ा है क्योंकि किनारे का है। अब ये मैंने तीन फंदे अपने सीधा बुन के ले जाने हैं। ये तीन फंदे सीधा बना लिया, एक फंदा मेरा उल्टा है। तो इसी तरीके से मैं ज़रा इसको मुड्ढे तक पहले बना लेता हूँ, सारे कलर दो दो डिब्बी मिला के, दो दो बारी चार चार मतलब ये है। अब यहाँ पे मैंने देखो धागा आगे कर लिया, मोड़ भी डालना है और जाली भी डालनी है। तो ये धागा आगे कर लिया, जाली भी डल जाएगी। अरे पहले मैं दो फंदे आगे ले लूँगी। यहाँ पे अब की बार मोड़ की बारी है, तो मोड़ इस तरीके से। अब इसमें मेरी जाली भी पड़ रही है, फंदा भी बढ़ रहा है, क्योंकि मुझे फंदे बढ़ाने हैं, यहीं से फंदे बढ़ाने हैं तभी मेरे फंदे ज़्यादा होंगे नीचे को। अभी चार फंदे मैंने अपने मोड़ के बना लिए, ये मोड़ डल गया। फिर धागा आगे करके फिर मैं ये अपने सीधे फंदे जो बड़े हुए फंदे हैं इनको मैं बना लूँगी। ये मैंने बना लिया। फिर अपना डिजाइन के तीन फंदे सीधे बन जाएंगे अब की बार। तीन फंदे सीधे बना लिए, एक फंदा उल्टा बना लिया। तो ऐसी ये पूरी सिलाई में डलेगा, पूरी सिलाई इसी तरीके से बनाई जाएगी। अब यहाँ पे फिर डिजाइन की बारी आ गई है, ये मोड़ की बारी आ गई सॉरी। तो धागा मैंने आगे कर लिया और ये दो फंदे मैंने पहले शिफ्ट कर लिया, ये पीछे को कर लिया और इन दो फंदों को मैं आगे ले आई। ये दो फंदे आगे ले आई, जाली भी डल गई और मोड़ भी डल गया।
तो इस तरीके से चार फंदे बना लिए। फिर धागे को आगे ले आऊँगी और ये जो मेरे बड़े हुए फंदे हैं, इनको मैं जाली डाल के, एक फंदे पे जाली डाल के बाकी को प्लेन बनाऊँगी। तो ये बाकी मैंने प्लेन बना लिया। फिर मेरी डिजाइन की, के फंदे अपना प्लेन जाएँगे। फिर यहाँ पे डिजाइन की बारी आ गई है, इसके मोड़ की बारी आ गई, सॉरी बार बार भूल जाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने जाली भी डालनी है और दो फंदे सीधे ये मोड़ भी डालना है। देखो दो फंदे मैंने आगे कर लिए थे तो इनका मेरे ये मोड़ डल गया और ये दो फंदे जो आगे थे ये पीछे करके फिर धागा मैंने आगे कर दिया, ये जाली भी डल गई और बाकी फंदा मेरे प्लेन बनेगा। अब मेरा यहाँ पे लास्ट मोड़ है यहाँ पे। अब मैंने धागा आगे कर लिया और पहले मैं इन दो फंदों को आगे कर लूँगी और इन दो फंदों को पीछे कर लूँगी। ये पीछे कर लिए फंदे, ये दो फंदे मैं आगे ले आई। अब मैंने जाली भी डाल दी, यहाँ पे एक ही फंदा बढ़ना है तो जाली डाल दी। अब ये मेरे चार फंदे तो मेरे मोड़ के हैं और एक फंदा मेरा एक्स्ट्रा है जो सिलाई का फंदा जो होता है ऐसे। अब ये उल्टी सिलाई में बस मुझे जहाँ मैंने मोड़ पे जाली डाल के फंदे बढ़ाए उसी को ही, उसी फंदे को घुमाना और बाकी मुझे जो जैसा है वैसे बना के ले जाना है। सीधा फंदे को सीधा बनाना और उल्टे फंदों को उल्टा बना के ले जाना है। तो मैं इसी हिसाब से ज़रा इनको दो दो डिब्बी करके तो मुड्डे तक बताती हूँ, फिर उसके बाद बताऊँगी आप लोगों को कि मैंने कितना फंदे लिए हैं मैंने सारे टोटल बाजू के लिए और आगे पीछे पल्ले के लिए कि कितने फंदे लिए हैं। तो पहले मैं इसको बना लेती हूँ चारों कलर में और बाकी मैं नीचे को प्लेन बनाऊंगी, नीचे को मैं डिजाइन नहीं डालूंगी, डिजाइन में सिर्फ इतने में ही डालूंगी जो मेरा मुड्डे तक आएगा उतने में ही मैं डिजाइन डालूंगी और बाकी को मैं प्लेन बनाऊंगी। तो मैं ज़रा थोड़ा बना लेती हूँ पहले। तो मैंने इतना बना लिया, ये ये मेरा मुड्डे तक हो गया। अब इसमें मेरे बाजू में आए हैं, बाजू में मेरे सिक्सटी फाइव फंदे आए हैं और आगे पीछे के पल्ले में मेरे छिहत्तर छिहत्तर फंदे आए हैं, सेवेंटी सिक्स फंदे आए हैं। अब इसमें मैंने अलग अलग कर दिए हैं। ये मेरे यहाँ पे मेरा ये एक तो ये एक तो मैंने यहाँ पे बीच से पहले बाजू बनाने का यहाँ पे फंदे निकाल लिए हैं और ये बाजू मैंने यहाँ तक बना लिया है। अब मैं इसमें डबल बॉर्डर बनाना लगाना सिखाती हूँ। बॉर्डर तो मैंने बना के रखा हुआ है, ये जो मैं डबल बॉर्डर बना रही हूँ तो ये तो मैंने बना के रखा है। ये आठ सिलाई का बॉर्डर है, मैंने साथ बोला था लेकिन आठ सिलाई का बॉर्डर है। तो यहाँ पे मैं जोड़ना बताऊंगी कि किस तरीके से मैंने यहाँ पे ये बॉर्डर जोड़ा है। अब ये एक पल्ला, एक बाजू मेरा ये निकल गया। अब ये मेरा आगे का पल्ला और ये पीछे का पल्ला ये हो गया और एक बाजू मेरा ये हो गया।
तो मैं इसमें क्या करूँगी, मैं आगे और पीछे के पल्ले को एक साथ बनाऊँगी। और ये बाजू तो मेरा यहाँ खुला है तो ये बाद में भी बन जाएगा। और ये पहले इसलिए बनाना पड़ता है, जब हम यहाँ पहले पल्लों को बना देंगे तो यहाँ पे ज़रा थोड़ा सा खिंच जाता है, परेशानी सी होती है, तो इसलिए मैंने एक बाजू पहले तैयार करके रख दिया। अब मैं सोच रही थी मैं प्लेन बनाऊंगी, लेकिन फिर मेरे पास काफ़ी सारी ऊन थी है तो मुझे ख़त्म करनी है, तो मैंने ये छोटे छोटे से डायमंड बना दिए। अब यहाँ पे मैंने मेरी ग्रीन कलर थोड़ी सी मुझे कम लग रही है, क्योंकि मेरे बॉर्डर भी ग्रीन कलर से ही बनेंगे और येलो कलर मेरे पास ज़्यादा है, तो मैंने यहाँ पे दो बारी येलो येलो से और ये ब्लू कलर से बना लिया और ग्रीन मैंने यहीं तक लगाया। तो मैं दूसरे बाजू में दिखाऊंगी, जब अभी मैं पल्लू में दिखाऊंगी मैंने किस तरीके से ये बनाया, कि कितने कितने फंदे का है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बॉर्डर जोड़ना सिखाती हूँ। अब मेरी बाजू हो गई है, यहाँ से इतना बाजू हो गई है और बॉर्डर भी मैं फिर ग्रीन से बनाऊंगी, तो इसलिए मैंने ग्रीन धागा छोड़ रखा है, बाकी मैंने कट कर दिया। अब मैं देखो ग्रीन से मैंने बनाना है। अब ये मेरा बॉर्डर ऊपर को जाएगा, ये ये मेरी सीधी हिस्सा जो है ये ऊपर को जाएगा और ऐसे मैं आगे साइड से मैं इस तरीके से इस सिलाई को रखूँगी, ये आगे साइड से चलेगी मेरी। अब मैं ग्यारह नंबर की सिलाई से बनाऊंगी इसे, बॉर्डर को ग्यारह नंबर से बना रही हूँ, तो मैं ग्रीन धागे से बनाऊंगी। तो ये दो फंदों का मैंने इस तरीके से एक फंदा कर देना है। तो इसमें मैंने रखे हैं फोर्टी टू फंदे, तो फोर्टी टू मैंने बॉर्डर बना के रखा हुआ था। तो ऐसे ही फिर मेरे पास ये फोर्टी टू ही फंदे रह जाएंगे, क्योंकि पीछे जो येलो कलर के हैं ये तो मेरे घट जाएंगे। वो सॉरी, उल्टा बना के ले जाना था, मैंने सीधा बना दिया, तो मैं उल्टा बनाती हूँ इसे। अब मैं इस फंदे को और इस फंदे को दोनों का एक फंदा बना दूंगी। पहले मैं इसको ले लूँगी सिलाई में, फिर मैं ऐसे रखूँगी, फिर ये ब्लैक धागे का जो है मेरे पास दो का एक बना दिया मैंने। पहले मैं येलो कलर का फंदा उतारूंगी, फिर इस सिलाई में लेके जो मेरे दूसरे कलर है, ब्लैक कलर है जो, तो इससे इसके साथ मैं इसको दो का एक कर दूंगी। ये फंदा उतारा, इस सिलाई में लगाया इस तरीके से। तो ऐसे मैं ये पूरे फंदे पहले बंद कर देती हूँ, क्योंकि आगे से फिर मैंने उल्टा उल्टा ही बनाना है। लेकिन मैंने इधर से पहले उल्टा बनाऊंगी, तो मैं उल्टा उल्टे का ही बॉर्डर बनाऊंगी, क्योंकि मैंने जो गले का बॉर्डर बनाया इसमें भी मैं उल्टा उल्टा ही बनाया, तो मैं दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बना के बॉर्डर तैयार कर लूँगी। तो ये मेरा जरा पहले बना लेती हूँ मैं, इस तरीके से घटा लेती हूँ, या आराम से फंदा निकाला, इस सिलाई में डाला, दो का एक कर दिया।
फंदा उतारा, इसमें लगाया, दो का एक कर दिया। अब यहाँ पे देखो मेरे ये जुड़ गया, यहाँ पे ये जुड़ गया। अब ये अपने आप फोल्ड भी हो जाता है और चाहो तो आप इस तरीके से भी देखो, ये ऊपर जोड़ने से क्या फ़ायदा है, अगर आपको फोल्ड नहीं करना तो आप इस तरीके से नीचे को यहाँ पे टाँका भी लगा सकते हो और ये डबल बॉर्डर इस तरीके का भी दिखेगा, ये सीधा वाला हिस्सा बाहर को आ जाएगा। ये ऐसे भी, ऐसे फिर ये बाहर को पलट, इधर को पलट जाएगा बॉर्डर के ऊपर। तो कैसे भी बना लो आप, आप अपना हिसाब से कैसे भी बना लो। तो मैं ऐसे देखो ये अपने आप फोल्ड हो गया, लेकिन हम सुई से इसमें टाँका भी लगा सकते हैं कि बच्चा बार बार नीचे को ना खींचे। अब इसमें मैंने जब मैंने बाजू बनाया था तो मैंने हर आठवीं सिलाई पे दो फंदों का एक फंदा करते हुए गई मैं दोनों किनारों से। तो लास्ट में मेरे ये फोर्टी टू फंदे रह गए थे, क्योंकि मैंने यहाँ पे इकट्ठे नहीं घटाए कोई फंदे, मैं यहाँ से घटाते हुए लेके गई हूँ। हर आठवीं सिलाई पे मैंने यहाँ से दो का एक इस साइड से, दो का एक इस साइड से, दोनों साइड से मैंने फंदे घटाए हैं। अब मैं इसमें उल्टा उल्टा बनाऊंगी। देखो अब ये मेरा बॉर्डर बन रहा है, अब मैं इसको उल्टा उल्टा बनाऊंगी और थोड़ी सी देर, मतलब बहुत बड़ा बॉर्डर तो नहीं बनाऊंगी क्योंकि ऊन मेरे पास कम है और फिर बाजू की लंबाई बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो फिर मैं देखूंगी हिसाब से कितनी लंबी बनानी है। और ऊपर मैंने दस नंबर से बनाया और नीचे मैं ग्यारह नंबर से बना रही हूँ। तो मैं पहले इस बॉर्डर को बना लेती हूँ, फिर मैं आगे जब पल्लू को जोड़ूंगी, डिजाइन डालूंगी उसमें, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से मैं डाल रही हूँ। तो ये काम तो हम बाद में करेंगे, इस सिलाई उलाई का काम तो हम बाद में करेंगे, अभी हम बना के ले जाते हैं पहले ऐसे। तो दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाना है, ये बॉर्डर है तो उल्टा उल्टा ही चलेगा। तो मैं पहले इसे बना लेती हूँ बॉर्डर को इस तरीके जैसे मैंने गले में बना रखा है ऐसे। तो फिर आगे जब मैं ये पल्ले जोड़ूंगी और डिजाइन डालूंगी कितने फंदों पे डालना है, तो फिर तो मेरा ये बारह सिलाई हो गई हैं।
आगे दिखाती हूँ आप लोगों को।
ये मैंने छः छः गांठें कर लिया इधर। अब मैं क्या करूँगी, लास्ट में उल्टी सिलाई में एक सीधा एक उल्टा बनाऊंगी और आगे साइड से मैं उनको जो फंदा जैसा रहेगा वैसे घटा दूंगी। तो यहाँ से मैं एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा बना के बॉर्डर की तरह बना के ले जा रही हूँ और आगे साइड से फिर मैं घटा दूंगी। अब मैंने एक सीधा एक उल्टा पूरा कर लिया अपना। अब मैं देखो इस तरीके से उतार के उल्टे फंदे को उल्टा बनाऊंगी, उल्टा बनाया और इसको इसके ऊपर गिरा दिया। अब मैं यहाँ पे छोटा ही बॉर्डर बना रही हूँ क्योंकि मेरे पास ग्रीन धागा कम लग रहा है मुझे। अब मैं सोच रही हूँ <clears throat> कि पहले मैं बाजू तैयार कर लूँ और पल्लू में तो क्या है ना, बीच में मैं और तरीके का भी डाल सकती हूँ, येलो कलर ज़्यादा भी डाल सकती हूँ तो उसके बराबर पे आ जाएंगे और बाजू मेरे कम से कम एक जैसी हो जाएगी। तो ग्रीन कलर में मुझे थोड़ा सा लग रहा है कि मेरा कम पड़ जाएगा, तो बाजू एक जैसी हो जाएगी पहले। तो सबसे पहले मैं दोनों बाजू को तैयार कर लूँगी और फिर मैं उसमें पल्लू में तो मैं जैसे येलो कलर में ज़्यादा डाल सकती हूँ, जैसे मेरे पास ये ब्लू कलर भी है, येलो कलर भी है, तो जैसे मैंने यहाँ पे डाला तो यहाँ पे मैं बीच बीच में दो दो डिब्बी का भी कर सकती हूँ और बीच में बीच में चार डिब्बी चार बारी भी कर सकते हो ऐसे, और फिर ग्रीन कलर। तो क्योंकि वो पल्लू में थोड़ा अलग हो जाएगा, डिजाइन का डिजाइन भी हो जाएगा, थोड़ा नया सा डिजाइन भी लगेगा। तो इसको मैं पहले बाजू को ही तैयार करूँगी, तो दूसरी बाजू तैयार करूँगी। तो मैं पहले ये बंद करके दूसरी बाजू दिखाती हूँ आपको कि कैसे मैं ज्वाइंट करा मैंने धागा किस तरीके से। मैंने यहाँ से पहले ब्लैक धागा लगा रही हूँ और ये मेरे बाजू के फंदे हैं, तो इनको मैं पहले एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी और एक सीधी साइड से मैं उल्टी बना के लेके आऊँगी।
तो मैं डायमंड बनाया।
तो पहले मैं ये दो सिलाई बना लेती हूँ, क्योंकि पहले मैं बाजू ही बनाने वाली हूँ, तो इसलिए मैं पहले, अब मैंने पहले ब्लैक धागा लगा लिया, उसके बाद में ये दो सिलाई बनाने के बाद दिखाती हूँ आगे। अब मैं यहाँ से येलो कलर का धागा ज्वाइंट कर रही हूँ। दो सिलाई मैंने बना ली, आगे से भी मैंने उल्टा बना लिया, पीछे से भी उल्टा बना लिया। अब मैं चार फंदे येलो कलर के बनाऊंगी, तो तीन हो गए मेरे, धागा थोड़ा सा चार। फिर मैं क्या करूँगी, दो फंदे मैं ब्लैक के उतारूंगी, चार फंदे मैं उल्टे बनाऊंगी, फिर दो फंदे मैं उतारूंगी, ब्लैक कलर के मुझे उतारने हैं। फिर मैं तीन चार, चार फंदे बना लिए, दो फंदे उतार लिए, दो फंदे उतार लिए, चार फंदे बना लिए। तो ये भी मैंने इतना बना लिया। देखो मैंने यहाँ से फंदे, मेरे सिलाई पे फंदे पहले से ही थे, तो इसलिए मैंने ये नीचे को डिजाइन बना लिया। अब मैं इसको बनाते हुए जा रही हूँ नीचे को, और बाजू मैंने थोड़ी दोनों सिल दिए हैं, क्योंकि खुली बाजू होती है और वैसे चार धागे हैं तो बड़ी उलझन सी होती है, तो इसलिए मैंने पहले सिल दिया इनको। तो बाजू मेरी बन गई हैं, बन चुकी हैं। अब यहाँ पे जो है, यहाँ पे मैं सबसे बाद में फिर मैंने यहाँ पे मैं जब मेरा स्वेटर बन जाएगा तो यहाँ से यहाँ तक फिर मैंने पट्टी के लिए फंदे उठाने हैं, जो मेरे काज बटन की पट्टी होगी, तो इस तरीके से। अब इसमें जो डबल बॉर्डर बने हैं, ऐसे ही मुझे नीचे पहले बॉर्डर बनाना पड़ेगा। तो मेरे दोनों पेज एक साथ बन रहे हैं, यहाँ पे एक ही सिलाई आएगी साइड में बस। तो उसके लिए फिर मैं पैंसठ से सत्तर फंदों के बीच में रखूँगी बॉर्डर के लिए। तो फिर मुझे उस डबल फंदे डालने पड़ेंगे, क्योंकि मेरे आगे पीछे के दोनों एक साथ बन रहा है, तो एक साथ मेरा बॉर्डर सिला जाएगा फिर इसके साथ ही। तो अगर मैं पैंसठ फंदे रखती हूँ तो पैंसठ और पैंसठ साठ और साठ एक सौ बीस तीस एक सौ तीस फंदे डाल के बॉर्डर बना लूँगी। तो देखो यहाँ पे मुझे सिलाई नहीं करनी पड़ी। जब हम यहाँ सिलते हैं और ये हमने दबा दिया अंदर को ऐसे फोल्ड करके यहाँ अंदर सिलाई कर दी, तो ये अपने आप ही खुलेगा ही नहीं नीचे को। देखो जब तक हम इसे खोलना नहीं चाहेंगे अपने आप नहीं खुलेगा नीचे को। तो यहाँ पे सिलने की ज़रूरत नहीं पड़ी है, यहाँ पड़ेगी नहीं सिलने की ज़रूरत। तो ये ऐसे देखो अपने आप ही फोल्ड हो जाएगा। तो बहुत ही प्यारा सा लग रहा है। देखो बॉर्डर बनाने के भी अलग अलग तरीके होते हैं, तो आप लोग भी ऐसे कोशिश करिए और बनाइए कि इस तरीके से बॉर्डर। और गले में तो मैंने पहले बना रखा है, जब इसकी भी सिलाई हो जाएगी यहाँ फंदा उठ जाएगा, डबल फंदे उठ जाएंगे, दो बारी उठाने पड़ेंगे मुझे। दो, एक बारी मैं बनाऊंगी अलग सिलाई पे और एक बारी मैं यहाँ फंदा उठाऊंगी तो उसको मैं उसके साथ घटा दूंगी। और यहाँ पे भी फिर मैं फंदा अलग से पहले बॉर्डर बनाना पड़ेगा, जब मेरा ये पूरा हो जाएगा इसकी लंबाई। I hope आप लोगों को पसंद आएगा कि थोड़ा नए नए तरीके सीखने चाहिए, तो मैं कुछ नया करके लाती हूँ अपनी एक्टिविटी में, मैं नया नया जोड़ती हूँ कि शायद आप लोगों को पसंद आए, अच्छा लगेगा। तो मैं पहले इसको बना लेती हूँ। और डिज़ाइन मैंने यहाँ से थोड़ा सा ही डाला था और बाकी मैंने ये चार रंग का, ये मैंने ये तीन रंग का एक को मैं ब्लैक में बिल्कुल कम था ब्लैक, तो इसकी मैं दो सिलाई बना के ले जा रही हूँ और बाकी मैं चार चार बना रही हूँ। तो मैं आगे दिखाती हूँ फिर कि किस तरीके से मेरा स्वेटर तैयार हो रहा है। अब मैं इसे बाजू जो है इसे थोड़ी सी लंबा मैं नीचे रखूँगी, क्योंकि बाजू तो थोड़ा छोटा भी चल जाएगा, वैसे तो छोटी नहीं होगी, अभी ढाई से तीन साल तक के बच्चे का है, लेकिन थोड़ा लंबाई में ज़्यादा बना दूँगी कि मेरे पास सिर्फ ग्रीन कलर थोड़ा सा ये कम है, कम लग रहा है, शायद हो भी सकता है, पर जब बनाऊँगी तभी पता चलेगा। और मुझे यहाँ पे पट्टी बनानी है बस, बाकी तो यहाँ साइड में, और बाकी तो मेरा ये बन गया, तैयार हो गया। तो बाकी और कलर तो मेरे पास हैं, तो देखती हूँ कितना लंबा बनाऊँगी, फिर मैं आपको जब मेरा ये फाइनल टच बिल्कुल फाइनल हो जाएगा तो फिर मैं उसकी फिनिशिंग बता दूँगी कि किस तरीके से मेरा स्वेटर दिख रहा है। तो I hope आप लोगों को पसंद आएगा।
तो देखो इस तरीके से मेरे स्वेटर तैयार हो गया। अब मैंने यहाँ पे बॉर्डर बना रखा है, अरे मैं इसके साथ जोड़ के ले जा रही हूँ। तो ये मैंने आठ सिलाई का बॉर्डर बनाया है। अब मैं देखो कैसे एक फंदा मैंने इधर का ले रखा है, दूसरे येलो कलर का, फिर मैंने एक फंदा ब्लैक का लिया है और मैंने ग्रीन धागे से बना लिया। फिर एक फंदा मैं येलो कलर का लूँगी और इस वाली सिलाई में चढ़ा दूँगी, दो का एक कर दिया। फिर पीला कलर का लिया, फिर ब्लैक कलर के साथ दो का एक बना दिया। तो इसमें मेरे 140 फंदे हैं मेरे बॉर्डर में। तो पीछे भी मैंने जो मैंने बॉर्डर के लिए डाले हैं 140 डाले हैं, तो 140 ये मेरे कम हो जाएंगे, 140 मेरे रह जाएंगे, क्योंकि हम इसका दो का एक बना देंगे। और उसके बाद मैं इसका बॉर्डर बना लूँगी उल्टा उल्टा दोनों साइड से। अब ये जैसे ये जुड़ गया, ये जुड़ता जा रहा है, ये ऊपर को है जो हमने फंदे डाले हैं, ये ऊपर के हिस्से को है, और ऐसे ही अपने आप फोल्ड हो जाएगा जैसे बाजू में हो रखा है। जैसे मैंने बाजू में ये ऐसे है, जो फंदे डाले हैं वो ये है, ये ऊपर को अपने आप ऐसे फोल्ड हो जाएगा। फिर मैं बॉर्डर बना लूँगी थोड़ा ज़्यादा, अभी मेरा ग्रीन धागा हो जाएगा, पहले मुझे कम लग रहा था तो मैं थोड़ा सा लंबा बॉर्डर बना लूँगी और उसके बाद मैं सिलाई कर दूँगी। फिर मैं उल्टी सिलाई में मैं एक सीधा एक उल्टा बना दूँगी और सीधी सिलाई से मैं जो फंदा सीधा है उसको सीधा घटा दूँगी और जो फंदा उल्टा है उसको उल्टा घटा दूँगी। तो I hope आप लोगों को मेरा स्वेटर पसंद आएगा। बस मेरा स्वेटर तैयार हो गया। अब बस बाद में मैंने यहाँ पे ये पट्टी उठा लेनी है। यहाँ पे यहाँ पे पट्टी के लिए फंदे उठा लूँगी और यहाँ पे मैं बटन लगा लूँगी, दो बटन लगा लूँगी, एक ऊपर एक इधर, और थोड़ा सा यहाँ सिलाई हो जाती है। तो इस तरीके से ये स्वेटर तैयार हो गया मेरा। देखो तीन चार कलर भी मेरे ख़त्म हो गए और स्वेटर भी तैयार हो गया। तो ये तीन से चार साल का बच्चा आराम से पहन सकता है, काफ़ी खुला है। तो आप भी इस तरीके से बनाइएगा, आपके पास कलर बचे हैं तो आप भी वेस्ट ना करें कलरों को और ऐसे बॉर्डर बना लें। डबल बॉर्डर बनाना चाहो तो डबल बॉर्डर बना लें, नहीं तो रंग बिरंगा स्वेटर बच्चों पे बहुत सुंदर लगता है। तो ऐसे मैं तैयार कर लेती हूँ पहले इसे, फिर दिखाती हूँ आगे।
तो स्वेटर मेरा पूरा हो गया। यहाँ पे मैंने दो काज बनाए थे, यहाँ पे मैंने दो बटन लगा लिए। तो ये आपको दिख रहे होंगे, ये दो बटन लगा रखे हैं और दो ही काज बनाए थे। तो ये मेरे पास ये छोटे से बटन है, लकड़ी वाले बटन जो होते हैं, इस तरीके के मैंने बच्चों के लिए ही रखे हुए हैं। अब देखो कलरफुल स्वेटर है तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो आप लोग भी बना सकते हो ऐसे, आपके पास कलर बच जाएँ तो आप ही डिजाइन डाल के, अरे इस तरीके से गले से शुरू करा है मैंने तो नीचे को बनाया। और ये मेरे बॉर्डर बन गए, ये बिल्कुल तैयार हो गया। अब ये मेरा सिर्फ 290 ग्राम में बना, लेकिन 300 ग्राम लेके चलो तो 300 ग्राम में ये तीन से चार साल तक के बच्चे के लिए स्वेटर तैयार हो गया। तो I hope आप लोगों को पसंद आएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। प्लीज़ सब्सक्राइब मेरे चैनल को, अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करिए, मुझे सब्सक्राइब की बहुत सख्त ज़रूरत होती है। तो आप भी इस तरीके का स्वेटर बना लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको कैसे लगा। आपको कहीं पे नहीं आता है तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इस तरीके की लंबाई यहाँ से, यहाँ गले से जो मैंने ये येलो कलर का बॉर्डर बनाया, यहाँ से यहाँ तक मेरे अठारह इंच है। ये गले का बॉर्डर अलग है ऊपर का, और यहाँ से सोलह इंच मेरी बाजू है, यहाँ से सोलह इंच बाजू है, तो ये आराम से आ जाएगा बच्चे को। और चौड़ाई इसकी बाईस इंच है, ग्यारह आगे ग्यारह पीछे, तो बाईस इंच चौड़ा है इसमें। ये बाईस साइज वालों के लिए है। तो ये मैंने थोड़ा सा डिज़ाइन जैसे ऊपर से इधर से डाल लिया था और बाजू में भी डाला था और पीछे हिस्से में भी। तो I hope आप लोगों को पसंद आएगा। Thank you, like share ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताएगा। अरे तीन सौ ग्राम में आपका तीन से चार साल तक के बच्चे का तैयार हो जाता है स्वेटर। बाकी आप अपने बच्चे के हिसाब से लंबाई, कोई बच्चा छोटा भी होता है, कोई बहुत ज़्यादा लंबा भी होता है, तो थोड़ा सा ऊन बढ़ा के ही रखनी चाहिए, क्योंकि कम हो जाए तो फिर मिलती नहीं है, तो थोड़ा सा ज़्यादा लेनी चाहिए हमेशा। तो क्या होता है जब ऊन होती है तो थोड़ा खुल के स्वेटर बन जाता है। तो I hope आप लोगों को पसंद आएगा।
Thank you, like share ज़रूर करना, सब्सक्राइब करके मेरे प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसे लगा। Thank you.